नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपना चैनल जिसका नाम है Kewal Exam. आज जो इसमें हम पढ़ने जा रहे हैं वह इकोनॉमिक सेक्टर का उद्योग क्षेत्र पढ़ने जा रहे हैं। इस परीक्षा के पर्पज से या आपको जो फैक्ट पूरा जो आता है इकोनॉमिक्स का, उसके जो जो UPPCS, साथ ही साथ उत्तराखंड पीसीएस, RO ARO और यूपीपी में ये सभी जगह काम आएगा, क्योंकि ये केवल फैक्ट है। अगर यूपी, अगर किसी भी प्रश्न को देखेंगे इकोनॉमिक्स में, अगर 10 प्रश्न आ रहे हैं किसी भी पेपर में, तो 8 प्रश्न ऐसे आते हैं या 7 प्रश्न ऐसे आते हैं जो उसमें फैक्ट से होते हैं, यानी कि जो किसी संस्था का या किसी भी प्रकार का जो, जो स्थापन होता है उसके बारे में आता है। 2-3 प्रश्न जो आते हैं करंट से, जो बजट से जोड़ के आते हैं। तो हमें केवल केवल सिर्फ करंट ना पढ़ के हमें फैक्ट भी पढ़ना है। चलिए प्रारंभ करते हैं। इससे पहले वाले जो वीडियो में हमने क्या राष्ट्रीय आय को कंप्लीट कर दिया था और साथ ही साथ कृषि को खत्म कर दिया था। आप जानते हैं इकोनॉमिक्स के तीन जो सॉरी इकोनॉमी के तीन सेक्टर होते हैं, एक एग्रीकल्चर, सेकंड देखेंगे इंडस्ट्रियल, और उसके बाद देखेंगे सर्विस सेक्टर, यानी कि कृषि, उद्योग और जो सेवा क्षेत्र। तो हमने कृषि क्षेत्र देख लिया था कल पूरा कि जो, जो न्यूनतम समर्थन मूल्य है कैसे आते हैं, कब इसकी स्थापना हुई या कैसे कैसे दिए जा रहे हैं, किन किन फसलों पे न्यूनतम समर्थन मूल्य दिया गया है अब तक, और गन्ने को किसमें जोड़ा जाता है, तो ये सब हम अब तक उसमें पढ़ चुके हैं। आज जो हम पढ़ने जा रहे हैं उद्योग क्षेत्र पढ़ने जा रहे हैं। चूँकि आप जानते हैं भारत में उद्योग क्षेत्र का विकास ज़्यादा नहीं हुआ है, तो उसके बिहाफ पर यहाँ क्वेश्चन ज़्यादा बन जाते हैं। इसमें लगभग जो इस बुक में है आप देखेंगे वह चौरासी से पचासी क्वेश्चन इसमें जो है दिया हुआ है, और हम हर एक क्वेश्चन को बहुत ही अच्छे से पढ़ लें। तो हम एक वीडियो में पूरा चालीस क्वेश्चन देखेंगे और दूसरे वीडियो में हम जो है चौवालीस क्वेश्चन देखेंगे। चलिए प्रारंभ करते हैं। भारत में औद्योगिकी, औद्योगिकी विकास हेतु संयुक्त क्षेत्र का विचार किस औद्योगिक नीति के प्रस्ताव में रखा गया था? वह था उन्नीस सौ छप्पन की औद्योगिक नीति था। भारत में दूसरी औद्योगिक नीति उन्नीस सौ छप्पन में संयुक्त क्षेत्र की संकल्पना रखी गई थी, जिसके अनुसार आधुनिकीकरण में तीव्रता लाने हेतु सार्वजनिक और एवं सलाहकारी क्षेत्रों के साथ साथ विकास करने पर जोर दिया गया था। वर्ष उन्नीस सौ इक्यावन में औद्योगिक नीति के अनुसार कितने उद्योगों को लाइसेंस के अंतर्गत रखा गया था? वह था अट्ठारह उद्योग जो है वह लाइसेंस के अंतर्गत थे, लेकिन वर्तमान में केवल जो है पाँच है। तो ये ट्रेडिशनल प्रश्न है और ये पूछा जा सकता है इस बार, क्योंकि आप देखेंगे लोकसभा का जो लोकसभा का इलेक्शन चल रहा है तो यहाँ हो सकता है लाइसेंसिंग को लेके ये प्रश्न बन जाए कि जब उन्नीस सौ इक्यानवे में एलपीजी मॉडल लाया गया था तो उस वक्त कितने क्षेत्रों का, कितने जो औद्योगिक नीति थे उनको लाइसेंस दिया गया, तक अपने पास सरकार रखी तो वो अट्ठारह थी तत्कालीन। अब इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं।
तत्कालीन वी पी नरसिम्हा राव सरकार ने 24 जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे में एक नई औद्योगिक नीति की घोषणा की, जिसमें बहुत से उदारवादी कदम उठाए गए। इसके तहत लाइसेंसिंग व्यवस्था को लगभग समाप्त कर दिया गया तथा बहुत से आरक्षित क्षेत्रों को के द्वारा निजी क्षेत्रों के लिए खोल दिया गया। इस औद्योगिक नीति के अंतर्गत मात्र 18 उद्योगों के लिए लाइसेंस व्यवस्था बनाई गई। ध्यातव्य है कि इस समय तत्कालीन वित्त मंत्री श्री मनमोहन सिंह जी थे। वर्तमान में पाँच उद्योगों को लाइसेंस नीति के अधीन रखा गया है। जैसे कि आप देखेंगे हमारा जो है आपको मिलेगा अंतरिक्ष क्षेत्र के बारे में हो गया, आप देखेंगे दवाओं के बारे में हो गया, शराब के बारे में हो गया, ये सब कैसे हैं, ये सब के ऊपर सरकार अपना नियंत्रण चाहती है, इसलिए इसको लाइसेंस देती है। बंदूक बंदूक के लिए देखिए ना आपको लाइसेंस वाली व्यवस्था है। भारत में नई औद्योगिकी नीति की घोषणा की गई, कब की गई? उन्नीस सौ इक्यावन में की गई, सॉरी इक्यानवे में की गई थी, जब एलपीजी मॉडल लाया गया था। नई औद्योगिक नीति के अंतर्गत कदम उठाए गए थे, कैसे औद्योगिकी लाइसेंसिंग, एकाधिकार तथा प्रतिबंधित, सॉरी एकाधिकार एवं प्रतिबंधित व्यापार व्यवहार को, फिर है सार्वजनिक क्षेत्र, आप देखेंगे सार्वजनिक क्षेत्र का, फिर विदेशी निवेश और विदेशी प्रौद्योगिकियों के संबंध में नीतिगत निर्णय की घोषणा के लिए किया गया था। अब है निम्न, आप देखेंगे निम्न केंद्र शासित सार्वजनिक क्षेत्र, निम्न केंद्र केंद्रीय सार्वजनिक क्षेत्र उद्यमों में से कौन दस उच्चतम लाभकारी उद्योग में सम्मिलित नहीं है? वह आप देखेंगे राष्ट्रीय टेक्सटाइल कॉरपोरेशन जो है वह शामिल नहीं है। अब प्रश्नकाल के समय भारतीय संचार निगम लिमिटेड भारत सरकार की सबसे बड़ी संचार कंपनी थी। 24 परसेंट बाजार पूंजी संचार क्षेत्र की हिस्सेदारी इसके पास थी। उस समय इसके पास मिनी रत्न का दर्जा था। वर्तमान में इससे बाहर कर दिया गया है। राष्ट्रीय टेक्सटाइल कॉरपोरेशन 10 उच्चतम लाभकारी उद्योगों में से नहीं है। आप ध्यातव्य है कि वर्तमान में 13 सार्वजनिक कंपनियों को नवरत्न तथा 11 जो कंपनियों को महारत्न की श्रेणी में शामिल किया गया है। इन 11 महारत्न कंपनियों में भेल, बीपीएल, गेल ये सब है। और साथ ही आप देखें जो तेरह है इसको करके पंद्रह कर दिया। अभी दो जो है अक्टूबर में या नवंबर में जोड़ी गई है, लेकिन इस जो टॉपिक में नहीं है वो। उन दो कौन कौन सी करंट के विषय उसको जरूर एक बार देख लीजिएगा। अब है राष्ट्रीय नवीनीकरण फंड के गठन का उद्देश्य था। क्या उद्देश्य था? कि सामाजिक सुरक्षा जो है इसका उद्देश्य था। नवीन औद्योगिकी नीति उन्नीस सौ इक्यानवे के द्वारा राष्ट्रीय नवीनीकरण फंड की स्थापना की घोषणा की गई, जबकि इसकी स्थापना वर्ष उन्नीस सौ बानवे में की गई थी। इस कोष का मुख्य उद्देश्य ऐसे श्रमिकों को सामाजिक सुरक्षा प्रदान करना था जो औद्योगिकी जो औद्योगिक उन्नयन व आधुनिकीकरण के कारण प्रभावित हुए हैं।
अब है, भारत में नई आर्थिक नीति कब लाई गई? वह लाई गई उन्नीस सौ इक्यानवे में। नई आर्थिक नीति की घोषणा 24 जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे में तत्कालीन प्रधानमंत्री नरसिम्हा राव के द्वारा की गई थी। इस नई आर्थिक नीति के माध्यम से सरकार ने आर्थिक स्तरीकरण का ढांचा सुधारने हेतु किया था। आर्थिक स्तरीकरण मांग प्रबंध प्रबंधित थी, जबकि ढांचागत सुधार अर्थव्यवस्था की पूर्ति के पक्ष में था। बाकी आप ये एलपीजी मॉडल देख सकते हैं। आर्थिक स्तरीकरण में देखेंगे तो तीन प्रकार के सुधार किए गए थे। पहला है मुद्रास्फीति को नीचे व स्थिर रखना, भुगतान संतुलन को समर्थित स्थिति में लाना और राजकोषीय संतुलन जो स्थिर रखना था। एक मिनट रुकिएगा। अब उसके बाद देखेंगे देखेंगे ढांचागत सुधार देखेंगे। इसके अंतर्गत देखेंगे निम्न उपाय अपनाए गए थे। पहला आप देखेंगे व्यापार तथा पूंजी प्रभाव सुधार, फिर औद्योगिकी नियंत्रण को समाप्त करना, सार्वजनिक उपक्रम सुधार तथा उसमें निवेश और वित्तीय क्षेत्र में सुधार था। अब है कि स्वाधीनता स्वा, स्वाधीन भारत के प्रथम औद्योगिक नीति जिस वर्ष घोषित की गई थी वह था 1948। पहली 1948 में लाई गई थी, दूसरी आप देखेंगे उन्नीस सौ चौवन में लाई गई थी, अभी हम लोग ने पढ़े थे। स्वतंत्रता से पहले ही औद्योगिक नीति आ गई थी। ये सोच देखिए, ये एक दूरदर्शिता, मतलब उस समय के जो हमारे राजनेता थे किस प्रकार की विचारधारा से प्रभावित थे कि आप देखिए स्वतंत्र होने की बात चल रही थी। इसी समय आप देखेंगे 6 अप्रैल 1948 जो था, आज़ादी के बाद हमारा देखेंगे वो औद्योगिकरण जो है स्टार्ट जबकि हमारे जो जो हम लोग ने जो संविधान लागू नहीं किया। भारत अप्रैल सब जगह 48 तो रखा है, लेकिन मंथ जो है वो चेंज कर दिया है। भारत की पहली औद्योगिक नीति घोषणा 6 अप्रैल 1948 को तत्कालीन केंद्रीय मंत्री डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी की समय की गई थी। ये देखिए इनका नाम आपको याद रखना था, जो श्यामा प्रसाद मुखर्जी उस समय औद्योगिक मंत्री थे। इस नीति द्वारा ही देश में मिश्रित यानी निजी एवं सार्वजनिक एवं नियंत्रित अर्थव्यवस्था की नींव रखी गई। इसमें उद्योगों के चार श्रेणियों में बांटा गया। समाजवादी ढंग से समाज की स्थापना के उद्देश्य से दूसरी औद्योगिक नीति की घोषणा 30 अप्रैल 1956 में की गई थी। इसमें उद्योग में तीन वर्गों में बांटा गया।
दिसंबर 1970 में जनता सरकार ने औद्योगिक नीति 1970 की घोषणा औद्योगिक मंत्री जनरल फर्नांडिस, इसमें लघु एवं कुटीर उद्योगों को विशेष ध्यान दिया गया। जुलाई 1980 में कांग्रेस सरकार द्वारा घोषित औद्योगिक नीति 1980 में सार्वजनिक क्षेत्र में कुशल प्रबंध पर बल दिया गया। फिर है चौबीस जुलाई उन्नीस सौ इक्यावन में क्या हुआ था? औद्योगिक नीति जो है, औद्योगिक नीति की घोषणा प्रधानमंत्री नरसिम्हा राव के समय हुई थी। इसका मुख्य उद्देश्य लाइसेंसिंग जो है, कहते हैं एमआरटीपी एक्ट, सार्वजनिक विदेशी निवेश तथा विदेशी प्रौद्योगिकी के संबंध में नीतिगत निर्णय की घोषणा थी। अब निम्नलिखित में से कौन सा प्रधानमंत्री स्वाधीन स्वाधीन योजना के अंतर्गत लक्षित समूह में था? वह था फुट फुटपाथ विक्रेता थे। प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना जो आप देखेंगे कोरोना टाइम स्टार्ट हुई थी, आप स्वनिधि योजना एक केंद्र क्षेत्रों की योजना थी जो लॉकडाउन से में ढीले होने के पश्चात जो पथ पे विक्रेताओं को अपनी आजीविका और रोजगार दोबारा शुरू करने के लिए किफायती दर से कार्यकुशल पूंजीगत ऋण प्राप्त करने में सुविधा प्रदान करेगी। इसमें आप 10 से बारह हजार रुपये कितना आपको लोन दिया जा रहा था, जिसमें शायद टैक्स मतलब कि इंटरेस्ट नहीं जुड़ रहा था, कि लोग अपना फुटपाथ वाला काम जो होता है ना, स्ट्रीट वेंडर होते हैं, वो सब अपना काम स्टार्ट कर सके। इस योजना के अंतर्गत जो है लक्षित समूह में शहरों में फेरी लगाने वाले पथ विक्रेता, इसमें शहरी इलाकों में आसपास के ग्रामीण क्षेत्र से आए विक्रेता भी शामिल हैं, जो 24 मार्च 2020 उससे पहले वेंडिंग करते थे। इस योजना में फुटपाथ विक्रेताओं को दस हजार रुपये तक की प्रारंभिक कार्यकुशल पूंजी पूंजी ऋण की सुविधा प्राप्त होती थी। आर्थिक मामले के मंत्रिमंडल समिति ने पीएम स्वनिधि को मार्च 2022 में आगे बढ़ाकर दिसंबर 2024 तक जारी कर दिया गया है। तो याद रखिए कि दिसंबर तक के लिए अब लागू हो गई है। देश का जीडीपी की जीडीपी के घटक हैं प्राथमिक, द्वितीय तथा तृतीय और विदेशी क्षेत्रों के उत्पादन। निम्न मदों में से उसे चिन्हित कीजिए करिए जो द्वितीय क्षेत्र में सम्मिलित नहीं है। तो क्या नहीं है? उपयुक्त सभी जो है आप देखेंगे, खनन जो है आप देखेंगे वो द्वितीय क्षेत्र में नहीं आता है, बाकी ये निर्माण उद्यम सब द्वितीय क्षेत्र के में है। द्वितीय क्षेत्र के अंतर्गत अर्थव्यवस्था में विनिर्मित उस विनिर्मित वस्तुओं के उत्पादन का लेखांश होता है, जैसे निर्माण, जहाँ की स्थायी परिसंपत्ति का निर्माण किया जा रहा है, जैसे भवन। विनिर्माण, जहाँ की वस्तुओं का उत्पाद जैसे कपड़े, ब्रेड आदि। विद्युत, गैस, जल आपूर्ति से संबंधित है, जबकि खनन एवं उत्खनन, कृषि, वानिकी, मत्स्य, मछली पकड़ना सब प्राथमिक क्षेत्र में आता है। अब है उत्तर प्रदेश औद्योगिकी विकास निगम स्थापित कब हुआ था? आप देखेंगे ये सॉरी, कानपुर में स्थापित हुआ था। उत्तर प्रदेश औद्योगिक विकास निगम की स्थापना वर्ष 1961 में हुई। इसका मुख्यालय कानपुर में है। यह उत्तर प्रदेश सरकार का औद्योगिक एवं मूल अवसंरचना विकास की प्रगति के लिए कार्यरत एक सार्वजनिक उपक्रम है। अब भारतीय अर्थव्यवस्था में संयुक्त क्षेत्र का अभिप्राय क्या है? तो आप देखेंगे कि इस उद्यम में जो संयुक्त रूप से निजी क्षेत्र का सार्वजनिक क्षेत्र है। अब है बी आई एफ आर संबंधित है किससे है कि रुग्ण औद्योगिकी इकाई को के पुनर्निर्माण से संबंधित है। रुग्ण औद्योगिकी इकाई के पुनर्निर्माण के लिए जनवरी 1987 में एक संवैधानिक संस्था औद्योगिक एवं वित्तीय पुनर्निर्माण बोर्ड की स्थापना की गई। B R B I F R की स्थापना टी तिवारी समिति की सिफारिश के आधार पर हुई थी। भारत के सनराइज उद्योगों से क्या तात्पर्य है? वो है आप देखेंगे इलेक्ट्रॉनिक उद्योग है, आप देख रहे हैं जो बढ़ रहे हैं उसे सनराइज उद्योग कहते हैं। सनराइज उद्योग भारत में उभरते हुए उद्योग को कहते हैं, जहां सूचना प्रौद्योगिकी, इलेक्ट्रॉनिक क्षेत्रों के साथ साथ स्वास्थ्य एवं चिकित्सा से संबंधित भी ज्ञान आता है। नवरत्न का तात्पर्य क्या है? ये सार्वजनिक क्षेत्र की वे ये सार्वजनिक क्षेत्र की वे नौ औद्योगिक जिन्होंने पूर्णतः स्वायत्तता प्रदान कर ली है। हम्म देखिए इसमें तेरह था और ग्यारह थे, तेरह जो है महारत्न है, चौहत्तर जो आप देखेंगे मिनी रत्न है। भारत में किस भारत में किस भारतीय सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रम को चार नवरत्न कंपनियों को दिया गया महारत्न का दर्जा नहीं है? तो आप देखेंगे बी ई एल को नहीं है। बाकी आप ये पढ़ सकते हैं इसके बारे में। आप अब जो है अभी जब गूगल पर सर्च करेंगे तो उसमें दो चीज मतलब दो कंपनियां और बढ़ गई जो करंट के साथ आप उसको देखिएगा। नवरत्न का विचार संबंधित है किससे है? आप देखेंगे वो आपको मिलेगा सार्वजनिक क्षेत्र के चयनित उद्यमियों से है। 1997 से 98 में केंद्रीय बजट में अच्छा निष्पादन करने वाली नौ सार्वजनिक उपक्रम को चुना गया और उन्हें नवरत्न की संज्ञा दी गई। उस समय मूलतः नौ कंपनियों को यह दर्जा प्रदान किया गया था। नवरत्न का दर्जा उन कंपनियों को प्रदान किया जाता है जो वैश्विक कंपनी के रूप में देश की अर्थव्यवस्था में महत्वपूर्ण भूमिका निभाएं। नवरत्न का दर्जा प्राप्त हो जाने न हो जाने से इन कंपनियों को को ज़्यादा प्रशासनिक एवं वित्तीय स्वायत्तता मिली। यह कंपनी सरकार की आपूर्ति और आपूर्ति के बगैर देश या विदेश में संयुक्त उद्यम लगा सकती है और उसमें अपनी नेटवर्थ का पंद्रह प्रतिशत तक का निवेश कर सकती है। इतना ही नहीं, इन कंपनियों के निवेश बोर्ड की अधिग्रहण और विलय संबंधित निर्णय लेने का अधिकार होता है। निम्नलिखित में से कौन सा एक निम्नलिखित में से कौन एक जैसा नहीं है? मतलब कि आप देखेंगे ये जो इसोलो ऑयल है वो एक जैसा नहीं है। नवरत्न में सम्मिलित सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रम कौन से हैं? वो आप देखेंगे एम टी एन एल है। निम्नलिखित में से कौन नवरत्न में नहीं है? तो आप देखेंगे प्रश्न त्रुटिपूर्ण है। भारत में जिन व्यवसायों का विनियोग एक करोड़ तक का तथा कारोबार पाँच करोड़ तक का है तो उन्हें कहा जाता है वो सूक्ष्म एवं मध्यम उद्योग में आते हैं। अब इसको जो है पच्चीस करोड़ तक कर दिया गया है, ध्यान रखिएगा। तो ये देखिए प्री में पूछा भी जा चुका है। अब एमएसएमई अधिनियम के अंतर्गत एक लघु उद्यम है जिसका वार्षिक कारोबार कितना है, आप देखेंगे वह देखेंगे पाँच करोड़ से पचहत्तर करोड़ तक है। अब है सूची को मिलाना है, फल और प्रजाति मिलाना है। ये क्वेश्चन कहाँ से इसमें आ गया, इसको अभी छोड़ दीजिए क्वेश्चन। ये तो चलिए, तो जो आप देखेंगे ये धान जो उसकी प्रजाति, धान की प्रजाति में देखेंगे तो आपको कहते हैं रत्ना मिलेगी। सरसों में आप देखेंगे तो आपको कहते हैं वरुणा मिलेगी। अलसी में आप देखेंगे तो अलसी में आपको कहते थे नीलम मिलेगी। मटर में देखेंगे तो उसमें रचना मिलेगी। ये आप जो है इसका एक स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा आप इसको, या आपने कहीं लिख के चिपका लीजिएगा। ये आपको दो जगह काम आएगा। एक तो आप देखेंगे कि आपको कृषि क्षेत्र के साथ साथ आपको ये इसमें मतलब कि ज्योग्राफी, इंडियन ज्योग्राफी में भी काम आएगा। निम्नलिखित में से कौन सा ग्रामीण अर्थव्यवस्था का अंशदान नहीं है? आप देखेंगे निजी, निजी धन, धन उधार देने का प्रचलन। 2011 में सूक्ष्म एवं वित्तीय संस्थान माइक्रो, माइक्रो फाइनेंसिंग इंटरप्राइजेस निम्नलिखित में से किस किस सिफारिश पर स्थापित की गई थी? वो थे मालेगाम समिति। याद रखिएगा मालेगाम समिति सूक्ष्म उद्योग से संबंधित है। आ, आबिद हुसैन समिति का, का संबंध किसमें है? तो आप देखेंगे लघु एवं मध्यम उद्योग से संबंधित है। ये भी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। भारत में प्रथम उद्योग जिसका विकास हुआ है वह आप देखेंगे, देखेंगे कुटीर उद्योग का विकास हुआ है। भारत जैसे विकासशील देशों के लिए लघु स्तरीय व कुटीर उद्योग को मुख्यतः इसलिए प्रोत्साहित करना चाहिए क्योंकि अधिक रोजगार के अवसर उत्पन्न होते हैं। वर्ष 2006 में पारित अधिनियम के अनुसार सूक्ष्म उपक्रमों के लिए निवेश की सीमा जो कितनी कर दी गई थी वह देखेंगे 10 लाख कर दी गई थी। अभी जो आप देखेंगे वह 10 लाख लगभग उसको 50 करोड़ तक का निवेश और 250 करोड़ तक का कारोबार हो सकता है। निम्नलिखित में से लघु उद्योगों की को क्या समस्या है? तो वह देखेंगे उपयोग सभी से पूंजी का अभाव है, विपणन की जानकारी नहीं है, कच्चे माल का अभाव भी है। अब निम्नलिखित में से कौन सा एक लघु उद्योग की समस्या नहीं है? तो वह देखेंगे हड़ताल और तालाबंदी जो है लघु उद्योग की समस्या नहीं है, क्योंकि यहाँ मुश्किल से कुछ ही लोग काम करते हैं।
निम्नलिखित में से उद्यमी हेल्पलाइन स्थापित की गई है किसके लिए? सूक्ष्म एवं लघु और मध्यम उद्योग के लिए स्थापित की गई है। निम्नलिखित में से किस एक समिति ने उद्योग में लघु क्षेत्रों के लिए वस्तुओं का आरक्षण समाप्त करने की सिफारिश की थी? वो थे आबिद हुसैन समिति थी। भारत में विनिवेश आयोग का प्रथम अध्यक्ष कौन था? वह देखेंगे जीवी रामकृष्णन थे। अब निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही नहीं है? तो आप देखेंगे उर्वरक संयंत्र लखनऊ जो है वह सही नहीं है, क्योंकि आप आगे देखेंगे औद्योगिक उत्पादन सूचकांक यानी आईआईपी में सर्वाधिक भार किस क्षेत्र का है? वह आप देखेंगे किसका है, वह बिजली का है। अब राउरकेला इस्पात संयंत्र की स्थापना हुई है कहाँ? वे जर्मनी के सहयोग से की गई है। अब निम्नलिखित में से कौन से विपणन संस्था कौन सी है? तो वह देखेंगे सेल है। ठीक है, अब ये चालीस प्रश्न हो गए। अब इसके बाद हम कल के वीडियो में देखेंगे। धन्यवाद।